Manoj competitive classes के यूट्यूब चैनल में मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, तो आज जो है बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रिक के साथ उपस्थित हुए हैं, थोड़ा सा बेसिक जानकारी के साथ। ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है ओलंपिक खेल से। इसमें जो है थोड़ा सा बेसिक पॉइंट हम आपको याद करवाएंगे और इसमें मुख्य रूप से आपको याद करवाएंगे कि ओलंपिक जो ध्वज होते हैं उस पे पांच जो है चक्र होते हैं, पांच महादेशों को प्रतिनिधित्व करता है। वो चक्र का रंग जो है पूछते रहता है हमेशा एग्जाम में, और वही रंग को जो है हम आपको पूरी अच्छी ढंगों से याद करवाएंगे। तो कृपया करके इस चैनल के लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। ध्यान दीजिएगा, ओलंपिक खेल, ओलम्पिक खेल का प्रारंभ जो है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में यूनान के ओलंपिया शहर में हुआ था। ओलंपिक खेल का प्रारंभ सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में यूनान के ओलंपिया शहर में हुआ था। अब देखिएगा, ओलंपिक खेल का, खेलों का आयोजन जो है प्रत्येक चार वर्ष पर होता है। ओलंपिक खेलों का आयोजन जो है प्रत्येक चार वर्षों पर होता है। अब ध्यान दीजिएगा, आधुनिक ओलंपिक खेल का प्रारंभ जो हुआ था अठारह सौ छियानवे ईस्वी में फ्रांस के पियरे डी कुबर्टिन के प्रयास से यूनान में किया गया था। कहने का मतलब ये, पहले जो है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में स्टार्ट हुआ कहाँ, यूनान में ही, लेकिन आधुनिक ओलंपिक खेल का प्रारंभ जो है अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ। ये फ्रांस के पियरे डी कुबर्टिन के प्रयास से यूनान में ही प्रारंभ किया गया और ये भी जो है प्रत्येक चार वर्षों पर खेला जाता था। ध्यान दीजिएगा। फिर जो है क्वेश्चन आता है कि आधुनिक ओलंपिक खेल का जनक या संस्थापक जो है किन्हें माना जाता है, तो Pierre de Coubertin, Pierre de Coubertin को माना जाता है आधुनिक ओलंपिक खेलों का संस्थापक। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक ध्वज में छल्लों का डिजाइन जो है किसने बनाया था? तो ओलंपिक ध्वज जो है इसमें छल्ले, छल्ला जो रहता है पांच महादेशों का, और उस छल्ले का डिजाइन जो है किसने बनाया था, तो पियरे डी कुबर्टिन ने। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक ध्वज पर पांच चक्र हैं जो पांच महादेशों का प्रतिनिधित्व करता है, जो पांच महादेशों का प्रतिनिधित्व करता है। अब जो है वो पांच महादेश जो है कौन-कौन है वो हम आपको बताएंगे और किस वो महादेश जो है वो उसका जो चक्र जो है वो किस रंग का होता है। तो ओलंपिक ध्वज पर अंकित पांच जो है रिंग या चक्र पांच महादेशों को निरूपित करता है, प्रतिनिधित्व करता है। ये पांच महादेश जो है आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा पूरे के पूरे जो है आपको याद हो जाएगा, आराम से जो है ध्यान से बने रहिए वीडियो पे। देखिए पहला लिखा हुआ है एशिया। एशिया जो है ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए एशिया, ठीक है। एशिया जो है इसका रंग जो है पीला। इसको याद कैसे रखना है, आपको पता है कि भगवान श्री राम जब वनवास गए थे तो माता सिया को जो है, माता सीता को जो है लंका जो है उठा करके ले, ले लेकर के चला गया था कौन, तो रावण। तब देखिए मान लिया जाए रावण जो है वो ले ले चल गया कहाँ, लंका में। जब लंका में ले ले चल गया तो लंका में ले जाने के क्रम में फिर क्या हुआ, मान लिया जाए वहाँ जो है वो चिंता में होंगे कौन, तो सीता जी। जब चिंता में हो गए तो वहाँ के जो अगल बगल उनका रखवाली करने वाला राक्षसनी जो थी उस उन्होंने जो है उसको रावण जो है बोल दिया था कि कुछ जो है खाना पीना दे देना है, और उस उसके लिए जो है वो फिर वहाँ जो है बगल में जो भी उनका रखवाली थी राक्षस वगैरह, वो जो है बोल रही थी ए सिया खाला खाला कुछ हो, तो नहीं कुछ खाने के लिए बोली नहीं हम नहीं खाएंगे, तो लीजिए कम से कम जूस पी लीजिए। तो वही लिखा हुआ है ए कौची सिया, ए सिया पीला कौची पीला, तो वही जूस है ना। तो ध्यान रखना है कि एशिया पीला, तो याद रखना है एशिया के जो है कलर कैसा, तो पीला। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा, अफ्रीका। अफ्रीका का जो है काला है। इसको कैसे याद रखना है, अफ्रीका एक ऐसा महादेश है जहाँ से तीनों रेखा गुजरती है। तीनों रेखा मतलब आप समझते होंगे, कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा, तीनों रेखा गुजरती है अफ्रीका महादेश से। आपको पता है जब तीनों महादे तीनों रेखा गुजरती है अफ्रीका महादेश से तो यहाँ का तापमान काफ़ी अधिक होता है और काफ़ी अधिक होने के कारण जो है यहाँ के लोग काले होते हैं। तो इसको याद रखना है, अफ्रीका का जो है रंग कैसा, तो काला। अब देखिए लिखा हुआ है अगला ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया को कैसे याद रखना है, आपको पता है ऑस्ट्रेलिया को जो है प्यासी भूमि का देश या फिर कंगारुओं का देश कहते हैं। अब देखिए कंगारू है, कंगारू आपको कहाँ रहेगा, जहाँ हरा भरा क्षेत्र होगा, जहाँ हरा भरा क्षेत्र होगा। तो ऑस्ट्रेलिया का जो है रंग जो है कैसा है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का जो है ये हरा कलर का है।
अब लिखा हुआ है अगला यूरोप, तो यूरोप का कैसा है? तो नीला। इसको कैसे याद रखना है? देखिए लिखा हुआ क्या? यूरोप, तो यूरोप आप जो है कोई भी चीज़ रोपिएगा तो उसमें जो है आपको पानी की मात्रा होना चाहिए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ नीला, जैसे आपको पता है कि पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं, क्यों? क्योंकि पृथ्वी पर जो है पानी की उपस्थिति अधिक होने के कारण जो है पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं। तो उसी तरह से नीला को हम लोग को पढ़ना है क्या? पानी, पानी। तो लिखा हुआ क्या? यूरोप। आ, आप कोई भी चीज़ को अगर रोपते हैं, कोई भी गाछ हो या पौधा हो, उसको रोपते हैं और अगर पानी नहीं दीजिएगा तो वो सूख जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, यूरोप आपको रोपना है कैसे? तो नीला यानी कि पानी दे करके रोपना है, ठीक है। तो यूरोप का नीला। अब देखिए अमेरिका, अमेरिका जो है ये आप इसको याद रख सकते हैं कि अमेरिका जो है काफ़ी शक्तिशाली देश है, सब शक्तिशाली जो है देश है। कहने का मतलब कि ये जो है इसका रंग जो है लाल है, लाल, खतरा, खतरा। ये अमेरिका जो है शक्तिशाली देश है। इस ये ये जो है इससे जो है बहुत सारे लोग देश जो है डरता है। खतरा, लाल का मतलब क्या? तो खतरा, लाल का मतलब खतरा। तो इसलिए आपको याद रखना है कि अमेरिका जो है खतरनाक देश है, यानी मजबूत देश है, तो शक्तिशाली देश है, तो इसलिए उसका रंग जो है कैसा है? लाल। इसलिए कि इस, इस देश से जो है कई देश जो है आप, आपको डरता है, है ना। तो इसलिए याद रखना है लाल। तो एशिया का कलर कैसा? पीला। अफ्रीका का कैसा कलर? तो काला। ऑस्ट्रेलिया का कैसा कलर? तो हरा। और यूरोप का कैसा कलर? तो नीला। और अमेरिका का कैसा कलर? तो लाल। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अब देखिए ये वर्तमान क्वेश्चन है, आपका करंट का क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष जो है वो कौन है? तो थॉमस बाख। अब देखिए आपको पता है कि 2020 में शांति सियोल, सियोल, सियोल शांति पुरस्कार जो है किन्हें मिला है? तो थॉमस बाख को, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो थॉमस बाख। और इन्हीं को मिला है आपको शांति सियोल, सियोल शांति पुरस्कार 2020 किन्हें मिला है? थॉमस बाख को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो नरेंद्र बत्रा। भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो नरेंद्र बत्रा। तो चलिए दोस्तों, ये छोटा सा वीडियो है, वीडियो था और हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो कृपया करके इस वीडियो को शेयर, कमेंट, लाइक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, आज भर इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।